Anuradha Vedic astrology में आप सबका अभिनंदन। आज हम प्रैक्टिकली चार्ट कैसे देखते हैं उसका एक सूत्र यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कौन से ग्रह अच्छे होते हैं, लग्नेश पर हम आज बात करेंगे। लग्नेश हमेशा अच्छा ही माना गया है, चाहे वो कोई क्रूर ग्रह ही क्यों ना हो, शनि, मंगल, सूर्य, कोई भी ग्रह क्यों ना हो, लग्नेश हमेशा अच्छा होता है। तो उस पर आज हम बात करेंगे कि लग्नेश कहाँ बैठने से क्या फल दे सकते हैं और यदि वो किसी क्रूर ग्रह के साथ बैठे हैं या किसी के साथ भी बैठे हैं तो कैसे फल देते हैं, दुष्ठान में बैठे हैं या केंद्र त्रिकोण में बैठे हैं, सब पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबका धन्यवाद कि आपने हमारे यूट्यूब और Spotify चैनल्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किया, आपने वहाँ अपने सुझाव, अपने कमेंट्स लिखे। यदि आपने हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से करें। यही नहीं, आप बेल आइकन भी याद से दबाएं ताकि आपको अपडेट्स निरंतर मिलती रहेंगी। जब हम लग्नेश की बात करते हैं तो जैसा मैंने आपको कहा कि लग्नेश जहां भी बैठ जाए, क्योंकि वो हमेशा शुभ माना गया, चार्ट का वो करता धरता है, उसके पास एक स्ट्रांग होल्ड है, वो जहां बैठ जाता है वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। जिस भाव में लग्नेश बैठ जाए उस भाव को वो उठा देता है, उस भाव के लिए व्यक्ति तत्परता से काम करता है, तन्मयता से काम करता है। यदि लग्नेश किसी भावेश के साथ बैठा है, यदि मेरा लग्न मेष लग्न है और यदि मेरा लग्नेश मंगल बुध के साथ या गुरु के साथ बैठा है तो तृतीय भाव षष्ठम भाव को उठा देगा। गुरु के साथ बैठा है तो नवम भाव, द्वादश भाव की जो भी क्रियाएं हैं उनको उठा देगा। तो दो चीज़ हमने देखा कि एक लग्न लग्नेश जहां बैठता है उस भाव को उठाता है, और दूसरा लग्नेश जिसके साथ, जिस भाव के स्वामी के साथ बैठ जाए उसके लिए भी वो बहुत शुभकारी होता है, वो भाव के स्वामी में भी बल आ जाता है। अब यहाँ तो हम लोगों ने त्रिकोण और केंद्र की बात समझी और साथ ही हमने दो ग्यारह की बात समझी। अब यही लग्नेश यदि छः आठ बारह में बैठ गए या तृतीय भाव में बैठ गए तो क्या सही अच्छे परिणाम देंगे? हाँ, अच्छे परिणाम देने के लिए वो सक्षम है, लेकिन कहीं ना कहीं याद रखिए कि तीन छः आठ बारह के जो भाव हैं उनका भी लग्नेश पर कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली यदि आप देखें तो उनका भी प्रभाव पड़ेगा। लेकिन फल दीपिका में एक और चीज़ बताई गई है जो कि बहुत ही आ, डिफरेंट है और बहुत चमकाने वाली, और उसके, उसका मैं उदाहरण भी आपको दूंगी, तो लास्ट तक बने रहिए। फल दीपिका कहते हैं कि यदि, और आप प्रैक्टिकली इसको देख सकते हैं कि यदि ये दुष्ठान में बैठे हुए हैं तो उसके फल बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे, लेकिन वहाँ पर यदि दुष्ठान में वो किसी क्रूर ग्रह के साथ बैठ गए जो वीक है तो फल और ख़राब होंगे। लेकिन यदि वो दुष्ठान का जो ग्रह है वो बहुत स्ट्रांग है तो अमेजिंगली आपके फल अच्छे हो जाएंगे। कैसे? यदि आपका कर्क लग्न है और इस एग्जाम्पल के अनुसार चंद्रमा जो है वो षष्ठम भाव में बैठ गया। षष्ठम भाव आपको डिस्क्रिमिनेशन, दो चीज़ों के बीच में सही गलत का की जो पहचान है वो करने की क्षमता देता है। तो व्यक्ति वहाँ पर अपनी एक राय बना सकता है कि क्या सही क्या गलत। लेकिन इस कुंडली में तो राहु के साथ बैठा हुआ है। जैसे हमने चंद्रमा राहु देखा, हमने बोला कि इसको बहुत हल्यूसिनेशन होते हैं, इसको बहुत आ, ऐसे उल जुलूल बातें सूझती हैं, ये बहुत चीज़ों से डरता है। लेकिन राहु षष्ठम भाव का बहुत स्ट्रांग होता है। याद रखिए कि ये राहु गुरु और चंद्रमा दोनों के फल देने में सक्षम है, क्योंकि राहु की खासियत यह है कि वो जिस भाव में बैठ जाए उस भाव के स्वामी के फल देता है, और जिस भाव के स्वामी के साथ बैठा है या जिस ग्रह के साथ बैठा है उनके फल देता है। तो यहाँ राहु लग्नेश के साथ बैठा हुआ है और गुरु के फल भी देने में सक्षम है, इसलिए ये राहु बहुत बली है। और इस व्यक्ति को एक दूसरों से हटकर किसी भी चीज़ का मुआयना करना, उसके डीप में जाना, उसके जड़ को पहचानना, ये राहु यहाँ पर मूल नक्षत्र में बैठा हुआ, उसके जड़ को पहचानना और साथ ही ये चंद्रमा क्योंकि उत्तर आषाढ़ में बैठा हुआ है, अपने प्रिंसिपल्स के लिए बहुत स्ट्रांगली उन चीज़ों को एकदम सही ढंग से लोगों को समझाना, उसमें कहीं तोड़ मोड़ नहीं, उसमें कहीं कोई छलावा नहीं, कोई भी छल नहीं। एक और चीज़, यदि राहु और चंद्रमा एक दूसरे की तरफ आ रहे होते तो व्यक्ति को डर लगता। ये एक दूसरे से बहुत दूर भी हैं, इसलिए व्यक्ति न्याय करेगा और व्यक्ति डरेगा नहीं। यदि आपने नक्षत्र की बारीकियों को समझा और बेसिक प्रिंसिपल को भी समझा और प्लैनेट्स किस तरह से चल रहे हैं, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, विपरीत दिशाओं में, तो आपका एनालिसिस हमेशा सही रहेगा। ज़रूर आप भी एनालिसिस करके देखिए लग्नेश के साथ, बताइए कि आपको रिजल्ट्स किस तरह से समझ में आए। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
Please hit the bell icon for fresh updates. Don't forget to like, share and comment on the videos, and please subscribe to our channel.